नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Yojana online 4u पर। एक बार फिर से आप सभी के लिए एक बड़ी खबर लेकर हाजिर हो चुके हैं। देखिए, अगर आप भी मजदूर हैं, आपने भी shramik card बनवा रखा है, तो आपको बता दें कि सरकार की तरफ से बड़ी घोषणा की गई है, जिसके अंतर्गत मजदूरों को चार बड़े तोहफे मिलने जा रहे हैं, चार बड़े लाभ सरकार देने जा रही है। अब यह लाभ किन व्यक्तियों को मिलेंगे, किन shramik card धारकों को मिलेंगे, उसके बारे में चलिए जान लेते हैं। आपको बता दें कि सरकार की तरफ से हर महीने मजदूरों को एक हज़ार रुपये भी दिए जाएंगे। अब यह एक हज़ार रुपये मजदूर कैसे ले सकते हैं, कैसे shramik card यह लाभ प्राप्त करेंगे, उसके बारे में तमाम जानकारी आपको दी जाएगी। बस आप बने रहेगा हमारे साथ, अंत तक वीडियो को देखते रहेगा। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे हमारा निवेदन है कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, केंद्र सरकार ने मजदूरों के आर्थिक विकास के लिए eshram card योजना को शुरू किया है। इस योजना के तहत मजदूरों को हर महीने एक हज़ार रुपये की आर्थिक सहायता दी जाती है। यानी कि यह एक हज़ार रुपये लेने के लिए eshram card धारक को कोई भी पैसे जमा करने की ज़रूरत नहीं है, उन्हें अपनी जेब से एक भी रुपया खर्च नहीं करना है, बल्कि सरकार ही आर्थिक राशि यह लाभार्थी के बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करेगी। इससे अलग जिन व्यक्तियों की या फिर जिन मजदूरों की, जिन श्रमिकों की उम्र साठ साल है या फिर साठ साल हो जाती है, तो उसके बाद इसी कार्ड के जरिए हर महीने तीन हज़ार रुपये पेंशन भी सरकार देती है। इसके अलावा इस कार्ड से सालाना दो लाख रुपए का स्वास्थ्य बीमा भी मिलता है। अगर मजदूर की आकस्मिक मृत्यु या फिर विकलांगता हो जाती है तो उसे दो लाख रुपए का बीमा कवर भी दिया जाता है और पाँच लाख रुपए का स्वास्थ्य बीमा मिलता है। अब दोस्तों, यहाँ पर क्या-क्या लाभ इससे अलग मिलने वाले हैं, चलिए उसके बारे में भी जान लेते हैं। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। देखिए, लाभ नंबर एक कि हर महीने श्रमिकों को श्रम कार्ड के अंतर्गत, shramik card के अंतर्गत एक हज़ार रुपये हर महीने आर्थिक सहायता प्रदान सरकार करती है। वहीं दूसरा जो लाभ है वह भी हम आपको बता चुके हैं कि दो लाख रुपए का स्वास्थ्य बीमा सरकार देती है। साथ ही भविष्य में सरकार पेंशन भी देती है और यह पेंशन तीन हज़ार रुपये हर महीने दी जाती है। हालांकि यह पेंशन साठ साल की उम्र हो जाने के बाद ही लाभार्थी को मिलती है।
वहीं जो चौथा लाभ सरकार दे रही है वह eshram card धारकों को राज्य और केंद्र सरकार की ओर से जितनी भी योजनाएं चलाई गई हैं उन सभी का लाभ सरकार की तरफ से दिया जाता है। वहीं श्रमिकों के अगर कुछ योजनाओं के बारे में हम बात करें तो यहाँ पर जो श्रमिक की बेटियाँ हैं उनकी शादी के लिए भी आर्थिक सहायता सरकार देती है। वहीं श्रमिकों के बच्चों की शिक्षा के लिए मुफ्त आवास की सुविधा भी दी जाती है। अगर आपके पास eshram card नहीं है तो आप eshram card भी बनवा सकते हैं। देखिए, श्रमिक की उम्र कम से कम 18 साल या फिर उससे अधिक होनी चाहिए, तभी वह यह लाभ ले पाएंगे। श्रमिक लेबर, लेबर कार्ड बने दोस्तों कम से कम एक वर्ष हो गया हो तभी उन्हें यह लाभ मिलेगा। साथ ही श्रमिक ने बीते 365 दिनों में कम से कम 90 दिन मजदूरी काम किया हो, जिसका प्रमाण होना चाहिए। ठीक है, तो यह सभी जो लाभ है सरकार दे रही है। शर्तें क्या हैं वह भी हमने आपको बता दी हैं। और दोस्तों, श्रमिक नियमित अंशदान जमा करता हो, श्रमिक जिस योजना में आवेदन कर रहा हो उसका लाभ उन्होंने पहले ना लिया हो, यानी कि जितनी भी योजनाएं सरकार की तरफ से चलाई गई हैं उन सभी का लाभ eshram card धारकों को दिया जाता है। अगर आप shramik card बनवाना चाहते हैं तो आपके लिए कुछ महत्वपूर्ण दस्तावेज होने चाहिए, तभी आप shramik card बनवा पाएंगे। आपको बता दें कि कुछ योजनाओं में उम्र कम ज़्यादा हो सकती है। श्रमिकों की जितनी भी योजनाएं चलाई गई हैं उन सभी का लाभ आप ले सकते हैं, चाहे वह कोई सी भी योजना क्यों ना हो, आवास योजना हो, चाहे वह आपकी पेंशन योजना हो, या फिर बेटी शादी की योजना हो, या फिर बच्चों की छात्रों, छात्रों की जो शिक्षा है उसको लेकर कोई योजना हो, उन सभी का लाभ eshram card से लिया जा सकता है। आप इन सभी की जानकारी जन सेवा केंद्र पर जाकर ले सकते हैं, वहां पर आप अप्लाई कर सकते हैं। उन सभी के लिए आप अप्लाई करते हैं तो आपको लाभ भी जरूर मिलेगा। तो ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। I hope आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। आपसे हम निवेदन करते हैं कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करिएगा। चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को भी आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आप चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।